लड़का बोला, दिल रुबा। लड़की बोली, पिज्जा खिला। लड़का बोला, पैसे नहीं। लड़की बोली, कैसे नहीं? लड़का बोला, महँगाई है। लड़की बोली तो फिर आज से तू मेरा भाई है। एक शराबी शराब पीकर एक अर्थी से टकरा गया और बॉडी नीचे गिर गई। लोग शराबी को पीटने लगे। शराबी बोला, अरे, जो गिरा है वो तो कुछ नहीं बोल रहा। तुम काहे नेता बन रहे हो रे? कोरोना, तुम अब तक कहाँ थे? बीबी की शॉपिंग बंद, मॉल जाना बंद, आउटिंग बंद, बाहर खाना बंद और सबसे बड़ी बात, मुँह पर मास्क का ताला लगाने से दिन भर की चिक चिक बंद। वाह रे कोरोना, तुम भी क्या कमाल की चीज़ हो। आज तक जो अच्छे अच्छे नहीं कर पाए, वो तुमने कर दिखाया। दुनिया चिल्ला रही है, कोरोना वायरस कोरोना वायरस। इंद्रदेव समझ रहे हैं, कोरोना वायरस कोरोना वायरस। एक आदमी खड़े खड़े चाबी से अपना कान खुजला रहा था। पप्पू उसे ध्यान से देखता हुआ बोला, भाई साहब, आप स्टार्ट नहीं हो पा रहे हो तो मैं धक्का लगा दूँ क्या पीछे से? पत्नी बोली, ये कौन सा कानून है कि तुम्हें मैं ही खाना बना कर दूँ? पति बोले, ये पूरी दुनिया का कानून है कि कैदी को खाना सरकार ही देती है। पति बोला, तुम मास्क क्यों नहीं पहन रही हो? पत्नी बोली, आपको पता कैसे चलेगा कि मैं मुँह फुलाकर घूम रही हूँ? दादाजी बोले, बेटा, जरा अंदर से दांत लाना। पोता बोला, लेकिन अभी रोटी नहीं बनी है दादाजी। दादाजी बोले, अरे, रोटी को मार गोली, सामने वाली बुढ़िया स्माइल दे रही है। टीचर बोली बच्चों से, अगर दुनिया में बिजली नहीं होती तो टीवी कैसे देखते? पप्पू बोला, मोमबत्ती जलाकर। एक बार पप्पू डॉक्टर के पास गया। डॉक्टर जाँच करते हुए बोले, तुमको आयरन की कमी है। डॉक्टर की बात सुनकर पप्पू बोला, डॉक्टर साहब, कील खाऊं या सरिया? एक मच्छर दिन में ही आदमी को काट रहा था। आदमी ने पूछा मच्छर से, अरे भाई, दिन में भी क्यों काट रहे हो? मच्छर बोला, ओवर टाइम कर रहा हूँ साहब, माँ बाप बीमार है, घर में जवान बहन है और लड़के वालों ने दहेज में एक लीटर खून मांगा है।
संता बोला बंता से, यार मुझे एक बात समझ में नहीं आती। बंता बोला, क्या यार? संता बोला, यही कि इंसान बिना मुहूर्त के पैदा होता है, बिना मुहूर्त के मर भी जाता है और सारी ज़िंदगी शुभ मुहूर्त के पीछे क्यों भागता फिरता है? पति बोले, अरे सुनती हो, पनीर की सब्ज़ी में पनीर तो ढूँढने से भी नहीं मिल रहा। पत्नी बोली, चुपचाप खा लो जी, इस सब्ज़ी का नाम ही खोया पनीर है। पति बोले, अरे भाग्यवान, प्यास लग रही है, पानी लेकर आओ। पत्नी बोली, आज तुम्हें मटर पनीर, शाही पुलाव, गुलाब जामुन और हलवा बनाकर खिलाऊं? पति बोले, वाह वाह, ये भी कोई पूछने वाली बात है। आह, मुँह में पानी आ गया। पत्नी बोली, आया ना मुँह में पानी, बस इसी से काम चला लो। टीचर बोले, पिंटू बताओ अकबर का शासनकाल कब तक रहा? पिंटू बोला, सर पेज नंबर पंद्रह से लेकर पेज नंबर बाईस तक। मोहल्ले के बच्चे आपस में बातें कर रहे थे, यार एक आध कोरोना का मरीज़ को छुपा देते हैं, अगले साल परीक्षा के समय काम आएगा। भाभी बोली, अच्छा बताओ देवर जी, पजामा और प्लाजो दो भाई हैं और दोनों में क्या अंतर है? देवर बोला, भाभी जी एक सरकारी स्कूल में पढ़ता है और दूसरा कॉन्वेंट स्कूल में।